नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे संविधान निर्माण, संविधान सभा की मांग। क्या होता है कि किसी भी स्वतंत्र राष्ट्र की शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए दिशा निर्देशों की आवश्यकता होती है और इन दिशा निर्देशों का स्रोत उस देश का संविधान होता है। यदि भारत के संदर्भ में देखें तो भारतीय संविधान ना तो किसी संयोग की उत्पत्ति है, ना ही क्रमिक विकास का परिणाम है, बल्कि इसका एक व्यवस्थित तरीके से निर्माण किया गया है। भारतीय संविधान की रचना एक्चुअल में एक संविधान निर्मात्री सभा के द्वारा किया करी की गई, जिसे संविधान सभा कहा जाता था। इस संविधान सभा के द्वारा दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन के गहन विचार विमर्श के पश्चात भारत का संविधान बनके तैयार किया किया गया और इसे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित किया गया था। लेकिन 26 जनवरी 1950 को इसे पूरे देश में लागू किया गया। अब हम देखेंगे कि आज़ादी के बाद, आज़ादी के पहले जब हमारे देश में स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था तो उस टाइम पे संविधान सभा की मांग हुई थी। कई सारे नेताओं के द्वारा अलग-अलग समय पर मांग की जा रही थी। तो भारत में स्वाधीनता की मांग में ही जो है तो संविधान बनाने की मांग छिपी हुई थी। अठारह सौ पंचानवे में बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में तैयार किए गए स्वराज्य विधेयक में भारत के लिए संविधान बनाने हेतु एक संविधान सभा को गठित करने की मांग की गई थी। इसके पश्चात क्रमिक रूप में देखेंगे तो 1922 में महात्मा गांधी ने अपने विचार प्रकट करते हुए कहा था कि संविधान जो है तो भारतीयों की इच्छा अनुसार बनना चाहिए। फिर 1924 में संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम स्वराज्य पार्टी द्वारा दिया गया था और वर्ष 1934 में इसके पश्चात संविधान सभा के गठन का विचार एम एन रॉय द्वारा बहुत ही मजबूती से रखी गई थी। और 1935 में जाके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा पहली बार भारत के संविधान के निर्माण हेतु आधिकारिक रूप से संविधान सभा के गठन की मांग की गई थी। और 1938 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उसके लिए यह प्रस्ताव भी पारित किया गया था। एक्चुअल में कांग्रेस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा कि हम एक ऐसी संविधान सभा चाहते हैं जो भारतीय मस्तिष्क का वास्तविक दर्पण हो। और अंततः 1940 में सैद्धांतिक रूप से ब्रिटिश सरकार ने इनकी मांग को स्वीकार कर लिया और उसे ही अगस्त प्रस्ताव के नाम से जाना जाता है। इसके बाद 1942 में क्रिप्स मिशन आता है। क्रिप्स मिशन के तहत ब्रिटिश सरकार ने यह घोषणा की कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन किया जाएगा जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत के लिए संविधान तैयार करेगी। लेकिन कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने क्रिप्स मिशन की योजना का एक तरह से बहिष्कार किया, उसको अस्वीकार कर दिया, क्योंकि यह किसी भी प्रकार से भारतीय स्वतंत्रता की बात नहीं कर रही थी। और क्रिप्स मिशन योजना को Gandhi ji ने पोस्ट डेटेड चेक कहा था। अब हम बात करेंगे कि संविधान सभा का गठन कैसे होता है। तो कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर नवंबर 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ, जिसमें सीटों का बंटवारा जनसंख्या के आधार पर किया गया। ब्रिटिश प्रांतों में संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव। अब देखिए, उस टाइम पे क्या थे कि कुछ ब्रिटिश प्रांत थे, कुछ स्वतंत्र रियासतें थीं अपनी राजाओं की। तो जो ब्रिटिश प्रांतों में संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव था, वह आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर हुआ। संविधान सभा का गठन अंततः निर्वाचित एवं अंशतः नामित, अंशतः निर्वाचित और अंशतः नामित, मतलब जो ब्रिटिश प्रांत थे डायरेक्ट कंट्रोल में थे, वहाँ तो निर्वाचन हुआ, और जो रियासत थी, राजा थे, उन्होंने नामित नॉमिनेटेड सदस्यों के द्वारा संविधान सभा का निर्माण किया गया। महात्मा गांधी संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। अब है कि देसी रियासतों को आवंटित 93 सीटें नहीं भर पाई थीं, क्योंकि उन्होंने संविधान सभा से अलग रहने का फैसला लिया था। अब संविधान सभा में हम दलीय स्थिति अगर देख लें एक बार, तो कांग्रेस को लगभग 208 सीटें मिली थी, मुस्लिम लीग को 73 सीटें, यूनियनिस्ट पार्टी को एक सीट, यूनियनिस्ट मुस्लिम पार्टी को एक सीट, कृषक प्रजा पार्टी को एक सीट, यूनियनिस्ट अनुसूचित जातियों को एक सीट, अनुसूचित जाति परिसंघ को एक सीट, सिख गैर कांग्रेसी को एक सीट, साम्यवादी पार्टी को एक सीट, स्वतंत्र जो निर्दलीय लोग थे आठ लोग लगभग निर्दलीय थे। ठीक है, तो ऐसी कुछ कंडीशंस थी संविधान सभा की। Thank you, इसके आगे कंटिन्यू करेंगे फिर।